नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं रीट एग्जाम 2021 के लिए साइकोलॉजी के टेस्ट पेपर नंबर तीन के बारे में। विगत परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न हम हल कर रहे थे। सुपर तीस क्वेश्चन आज आपके लिए लेकर मैं फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक एक बार जल्दी से कर दीजिए। इससे पहले के दो टेस्ट यदि आपने नहीं देखे हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हैं और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी का आकलन हो सके। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक आपके सामने प्रदर्शित हो चुका है। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रवृत्ति की मुख्य विशेषता क्या है? बाल मनोविज्ञान पर बल, बालक के व्यक्तित्व का आदर, व्यक्तिगत विभिन्नता के अनुसार शिक्षण या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, प्रश्न नंबर जो एक है उसका राइट आंसर रहेगा व्यक्तिगत विभिन्नता के अनुसार शिक्षण। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, तत्परता का नियम किसने दिया है? पावलोव, एबिंगहॉस, थॉर्नडाइक या स्किनर। चार विकल्प आपके सामने हैं, आपको कमेंट बॉक्स में हर एक क्वेश्चन का जवाब देना है। दूसरे प्रश्न का जो राइट आंसर है वह रहेगा दोस्तों थॉर्नडाइक। जो तत्परता का नियम दिया है वह दिया है थॉर्नडाइक ने। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर तीन की ओर आते हैं। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा सबसे बेहतर किससे सीखता है? इंद्रियों द्वारा, शब्दों के द्वारा, अमूर्त तरीके से चिंतन द्वारा या भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग से। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर तीन का जो राइट आंसर रहेगा, जन्म से दो वर्ष की आयु के बीच जो दौरान बच्चा सीखता है वह इंद्रियों से सर्वाधिक सीखता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर चार की ओर बढ़ते हैं। जेफरी गिलफोर्ड के अनुसार अधिगम क्या है? सोच में परिवर्तन, ज्ञान का सर्जन, अनुभव प्राप्त करना या व्यवहार में परिवर्तन। जेपी गिलफोर्ड के अनुसार अधिगम क्या है साथियों, ये बताना है प्रश्न नंबर चार के अंतर्गत। प्रश्न नंबर चार का जो राइट आंसर रहेगा साथियों वह रहेगा व्यवहार में परिवर्तन। गिलफोर्ड ने कहा था कि व्यवहार द्वारा व्यवहार में परिवर्तन या अधिगम है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। संकेत अधिगम के अंतर्गत सीखा जाता है पारंपरिक अनुकूलन, मनोविज्ञान, वातावरण या मनोदैहिक। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर पांच का राइट आंसर बताना है। संकेत अधिगम के अंतर्गत सीखा जाता है, क्या सीखा जाता है? पारंपरिक अनुकूलन सीखा जाता है साथियों। ऑप्शन नंबर ए पांचवें प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर छह की ओर आते हैं। छठा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन सा ब्रूनर के सिद्धांत से नहीं है? नवीन ज्ञान अथवा सूचना का ग्रहण करना, अर्जित ज्ञान का रूपांतरण करना, ज्ञान की पर्याप्तता की जांच करना या ज्ञान की अपर्याप्तता की जांच करना।
कौन सा ब्रूनर के सिद्धांत से नहीं है? प्यारे साथियों, प्रश्न नंबर छः का आंसर बताना है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो पहले लाइक कर दीजिए। छठे क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा, ज्ञान की अपर्याप्तता की जांच करना, ये ब्रूनर के सिद्धांत में नहीं है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर सात की ओर आते हैं। सातवां प्रश्न देखिए, प्राथमिक विद्यालय के बच्चों में समस्या निवारण कौशल में सुधार करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? चार विकल्प आपके सामने है, राइट आंसर आपको बताना है। प्राथमिक विद्यालय के बच्चों में समस्या निवारण कौशल में सुधार करने का सबसे अच्छी अच्छा तरीका क्या है? प्यारे साथियों, प्रश्न नंबर सात का आंसर बताना है, ध्यानपूर्वक पढ़िए इसे। सातवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा बी ऑप्शन, उन समस्याओं का समाधान खोजना जिनका वे अपने दैनिक जीवन में सामना करते हैं, ये रहेगा सबसे अच्छा तरीका समस्या निवारण कौशल का। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर आठ की ओर आते हैं। आठवां प्रश्न देखिए, एरिक्सन के अनुसार बच्चों का मनोसामाजिक विकास आठ चरणों में होता है। कक्षा तीन का एक छात्र नौ साल के आसपास का है, विकास के किस चरण से मेल खाता है? शर्मिंदगी बनाम संदेह के मुकाबले की स्वायत्तता, परिश्रम बनाम हीनता, नेतृत्व बनाम अपराध या अंतरंगता बनाम अलगाव। प्रश्न नंबर आठ का राइट आंसर अब आपको बताना है कि कक्षा तीन का एक छात्र जो नौ साल के आसपास का है वह किस चरण से मेल खाएगा? तो राइट आंसर क्या रहेगा साथियों प्रश्न नंबर आठ का? बी ऑप्शन, परिश्रम बनाम हीनता की अवस्था। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर नौ देखिए, मानव विकास के संबंध में कौन सा कथन गलत है? विकास पूर्वानुमेय होता है, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, विकास रेखीय होता है या विकास निरंतर चलने वाला हो, निरंतर होने वाली प्रक्रिया है। आपको बताना है कि गलत कथन कौन सा है विकास के संबंध में। तो प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, विकास रेखीय होता है। ये बिल्कुल असत्य बात है, जबकि विकास तो वर्तुलाकार होता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर दस की ओर आते हैं। दसवां क्वेश्चन आपके सामने है, मनोलैंगिक विकास में सुसुप सुसुप्तावस्था का वर्ष अंतराल संबंधित है। मनोलैंगिक विकास में सिगमंड फ्रायड ने पांच अवस्थाएं बताई है। मनोलैंगिक विकास में आपको सुसुप्तावस्था का वर्ष अंतराल बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है। प्रश्न नंबर दस का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? दसवें का राइट आंसर रहेगा छः से बारह वर्ष तक की आयु सुसुप्तावस्था होती है मनोलैंगिक विकास के अनुसार। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर ग्यारह की ओर आते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, किशोर अवस्था में बालकों को सहयोग के लिए आवश्यक है अभिप्रेरणा, गलती निकालना, आलोचना करना या नकारात्मक व्यवहार करना। किशोर अवस्था में बालकों को सहयोग के लिए क्या आवश्यक है दोस्तों, ये बताना है प्रश्न नंबर ग्यारह में। राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए, अभिप्रेरणा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। कम समय में अधिक क्वेश्चन करवाने का हमारा जो पर्पज है उसके हिसाब से हम चल रहे हैं। बारहवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था बच्चों की विशेषता को बताती है? विचारों की अनुत्क्रमणीयता, वर्तुल प्रतिक्रिया, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार या विलंबित अनुकरण। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था बच्चों की विशेषता बताती है कौन सी? जल्दी से बताइए दोस्तों, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में कौन सी विशेषता आती है? प्रश्न नंबर बारह का राइट आंसर रहेगा विचारों की अनुत्क्रमणीयता। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए जो आप देख रहे हैं बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर तेरह की ओर आते हैं। तेरहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? पावलोव उत्सर्जित अनुक्रियाएं, कोहलर अंतर्दृष्टि अधिगम, थॉर्नडाइक क्रियाप्रसूत साहचर्य या स्किनर अधिगम के नियम। प्रश्न नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है आपको, कौन सा युग्म सही है? तो यहाँ पर सही कौन सा है? कोहलर ने दिया था अंतर्दृष्टि अधिगम, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। चौदहवां प्रश्न देखिए, किसके अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रतिक्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भ में प्रभाव को समझना आवश्यक है? किसने कहा कि चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रियाएं और सांस्कृतिक संदर्भ में जो है उसके प्रभाव को समझना अति आवश्यक है? लॉरेंस कोहलबर्ग, जीन पियाजे, लेव वाइगोत्स्की या अल्बर्ट बांडुरा। साथियों प्रश्न नंबर चौदह का आपको कमेंट करना है। प्रश्न नंबर चौदह का जो सही आंसर बनेगा वह बनेगा option number C, Lev Vygotsky. जी हाँ दोस्तों, सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मेस्लो के अभिप्रेरणा सिद्धांत को क्या कहा जाता है? आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत, शारीरिक सिद्धांत, दृढ़ इच्छा शक्ति का सिद्धांत या अंतर्नोद का सिद्धांत। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह का राइट आंसर बताना है। मेस्लो के अभिप्रेरणा सिद्धांत को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है दोस्तों आवश्यक आवश्यकता का पदानुक्रमित सिद्धांत। बिल्कुल option number A correct answer रहेगा पंद्रहवें में। प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। सोलह क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पिछड़े बालक ऐसे होते हैं, पिछड़े बालक ऐसे बच्चे हैं, सीखने की गति धीमी हो, बुद्धि लब्धि स्तर 80 से 90 हो, मानसिक रूप से अस्वस्थ और असमायोजित व्यवहार हो या झगड़ालू प्रवृत्ति के हो। प्रश्न नंबर 16 का राइट आंसर बताना है, पिछड़े बालक कैसे होते हैं। सोलहवें का राइट आंसर रहेगा ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि स्तर 80 से 90 हो। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 17 की ओर बढ़ते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? चार विकल्प आपके सामने हैं, ध्यानपूर्वक इनको पढ़िए, राइट आंसर क्या रहेगा कमेंट कीजिए। व्यक्तित्व के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है साथियों?
तो व्यक्तित्व के संबंध में जो असत्य कथन है वह डी ऑप्शन वाला है। व्यक्तित्व व्यक्ति के केवल बाहरी रूप तक ही सीमित है, ऐसा नहीं होता है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर 18 की ओर आते हैं साथियों। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे इंद्रिय सुख की इच्छाओं का भंडार गृह है? परा अहम, अहम, सूक्ष्म अहम या इदम। इच्छाओं का भंडार गृह कौन सा होता है ये बताना है दोस्तों अठारहवें में। तो प्यारे साथियों आप सभी को पता है इच्छाओं का भंडार गृह इड यानी इदम होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर 19 की ओर आते हैं। कुसमायोजित कुसमायोजित बालक है, प्रसन्नचित होता है, पढ़ने में तीव्र होता है, पूर्ण स्वस्थ होता है या तनाव युक्त होता है। कुसमायोजित बालक की विशेषता बतानी है। प्रश्न नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर है। उन्नीसवें प्रश्न का राइट आंसर रहेगा कुसमायोजित बालक जो है वो तनाव युक्त होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं। बीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। बालक का मानसिक स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? परिवार पर, विद्यालय पर, समुदाय पर या उपयुक्त सभी पर। आपको ये बताना है कि बालक का मानसिक स्वास्थ्य जो है वो किस पर निर्भर करता है साथियों। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वह उपयुक्त सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बालक का मानसिक स्वास्थ्य परिवार पर भी निर्भर करता है, विद्यालय और समुदाय इन सब पर निर्भर करता है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया है। प्रश्न नंबर 21 की ओर बढ़ते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। एक 11 वर्षीय बालक जिसकी मानसिक आयु 10 वर्ष है किस श्रेणी में आएगा? प्रतिभाशाली, मंद बुद्धि, तीव्र बुद्धि या औसत बुद्धि? जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। एक 11 वर्षीय बालक जिसकी मानसिक आयु 10 वर्ष है किस श्रेणी में आएगा? तो आप सभी को सूत्र याद है, एम ए बटा सी ए इंटू सौ, उससे आप हल करेंगे तो राइट आंसर जो आएगा वह आएगा औसत बुद्धि, यानी 90 से 110 के बीच में। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर 22 की ओर आते हैं। सर्जनात्मक उत्तरों के लिए आवश्यक है प्रत्यक्ष शिक्षण एवं प्रत्यक्ष ज्ञान, विषय वस्तु आधारित प्रश्न, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न या एक अत्यंत अनुशासित कक्षा। सर्जनात्मक उत्तरों के लिए किस प्रकार के प्रश्न अति आवश्यक है ये बताना है आप सभी को बाईसवें प्रश्न में। तो साथियों सर्जनात्मकता के लिए जो है मुक्त उत्तर वाले प्रश्न होने चाहिए, बिल्कुल option number C correct answer रहेगा प्रश्न नंबर 22 में। प्रश्न नंबर 23 देखिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। बाल अपराधियों की आयु होती है पाँच से दस वर्ष तक, तीन से बारह वर्ष तक, अठारह वर्ष से कम या अठारह वर्ष से अधिक। बाल अपराधियों की आयु कितनी होती है ये बताना है साथियों प्रश्न नंबर तेईस में।
प्रश्न नंबर तेईस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, अठारह वर्ष से कम उम्र के जो अपराधी होते हैं उन्हें बाल अपराधी कहा जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर चौबीस की ओर बढ़ते हैं। चौबीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर प्रदर्शित है। निम्न में से कौन सा चरण शोध को क्रियात्मक अनुसंधान बनाता है? उपकलाओं का निर्माण, प्रोग्राम का क्रियान्वयन एवं मूल्यांकन, सामान्यीकरण या शोध के आकल्प का अपरिवर्तन होना। कौन सा चरण शोध को क्रियात्मक अनुसंधान बनाता है? प्यारे साथियों, प्रश्न नंबर चौबीस का जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा प्रोग्राम का क्रियान्वयन एवं उसका मूल्यांकन करना। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। प्रश्न नंबर 25 की ओर बढ़ते हैं। पच्चीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा यानी एनसीएफ 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्नलिखित में से किस सुधार को सुझाया गया है? खुली पुस्तक परीक्षा, सतत या निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, सामूहिक कार्य मूल्यांकन या इनमें से सभी। तो आप सभी को राइट आंसर बताना है। प्रश्न नंबर 25 का सही उत्तर क्या रहेगा? एनसीएफ 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में से निम्नलिखित में से कौन सा सुधार सुझाया गया है? प्रश्न नंबर 25 का राइट आंसर डी ऑप्शन रहेगा, यानी खुली पुस्तक परीक्षा भी, सतत निरंतर व्यापक आकलन और मूल्यांकन भी, और सामूहिक कार्य मूल्यांकन भी, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। प्रश्न नंबर 26 की ओर बढ़ते हैं। छब्बीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। प्राथमिक स्तर पर शैक्षणिक घंटे कितने निर्धारित है? 800, 1000 या 1100 या 700। चार विकल्प हैं। प्राथमिक स्तर पर शैक्षणिक घंटे कितने निर्धारित किए गए हैं दोस्तों आरटी 2009 के तहत? साथियों प्राथमिक स्तर पर जो है 800 घंटे निर्धारित किए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा प्रश्न नंबर 26 का। सत्ताईसवां प्रश्न, निजी स्कूलों में गरीब बच्चों के लिए सीटें आरक्षित है कितने परसेंट? 25 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट या पैंतालीस परसेंट। निजी स्कूलों में गरीब बच्चों के लिए कितने परसेंट सीटें आरक्षित है ये बताना है आप सभी को प्रश्न नंबर 27 में। साथियों निजी स्कूलों में गरीब बच्चों के लिए सीटें आरक्षित है 25 परसेंट। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर रहेगा सत्ताईसवें प्रश्न का। प्रश्न नंबर 28 की ओर बढ़ते हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है, उपलब्धि किस पर निर्भर करती है? योग्यता एवं प्रेरणा दोनों पर, प्रेरणा पर, योग्यता पर या आलस्य पर। चार विकल्प आपको मैंने बताए, राइट आंसर अब आपको बताना है कि उपलब्धि किस पर निर्भर करती है। साथियों जो उपलब्धि होती है वह योग्यता और प्रेरणा दोनों पर निर्भर करती है, तो ए ऑप्शन आपका जो है बिल्कुल सही आंसर बन गया है। प्रश्न नंबर उनतीस की ओर आते हैं। निम्न में से कौन सी सामाजिक रूप से वंचित बालकों की समस्या नहीं है? सीखने के लिए प्रेरणा का अभाव, सृजनशीलता को पोषित होने के अवसर नहीं मिलना, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश या विद्यालय में पक्षपातपूर्ण वातावरण का सामना करना। कौन सी सामाजिक रूप से वंचित बालकों की समस्या नहीं है, ये बताना है आपको उनतीसवें प्रश्न में।
प्रश्न नंबर जो उनतीस का राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर सी, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश, यह सामाजिक रूप से वंचित बालकों की समस्या नहीं है। Option number C correct answer रहेगा। प्रश्न नंबर जो है तीस की ओर बढ़ते हैं। तीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। सृजनात्मकता की पहचान होती है पुराने व्यवहार से, चित्रकला से, संगीत से या नवीन परिणामों से। सृजनात्मकता की पहचान किससे होती है साथियों, ये बताना है प्रश्न नंबर तीस के अंतर्गत। तो तीसवें प्रश्न का जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा नवीन परिणाम से सृजनात्मकता की पहचान होती है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। साथियों हमारा टेलीग्राम ग्रुप है rewantraj mathematics, आप उसको ज्वाइन जरूर कर लें। हम वहां पर पीडीएफ देने का भी प्रयास करेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर करके जाना है। आपके आज तीस में से कितने क्वेश्चन सही हुए ये जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट बता दीजिए। और हिंदी का सुबह शिक्षण विधियों की अलग अलग से टेस्ट सीरीज शुरू की गई है, तो वहाँ पर भी आपको सुबह सात से साढ़े सात के बीच वीडियो मिल जाता है। तो वह पंद्रह परसेंट भी विगत परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न होते हैं, उनको भी ज़रूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.